Hello guys, welcome to my channel. मैं हूं ऋचा। जैसा कि आपको पता है मैं जर्मनी में रहती हूं और यहाँ की लाइफ एंड स्ट्रगल से रिलेटेड वीडियोस बनाती हूं। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर के आई हूँ। वो ये है कि जर्मनी में मेड का कॉस्ट क्या आता है, अगर आप मेड हायर करते हैं डेली बेसिस पे क्या कॉस्ट आता है, मंथली कॉस्ट क्या आता है, एंड ऐसा क्या करें जो कि आप अपना टाइम सेव कर सकते हैं, मनी सेव कर सकते हैं एंड आपकी लाइफ किससे ईजी होगी। सो लेट्स स्टार्ट. तो मैं शुरू से शुरू करती हूँ। पहले हम लोग vacuumcleaner यूज़ कर रहे थे, उसमें टाइम भी बहुत ज़्यादा था और हमारा हंड्रेड परसेंट इन्वॉल्वमेंट रहता था, हमें खुद से क्लीन करना पड़ता था। डीप क्लीनिंग के लिए तो वो काफ़ी अच्छा होता है, क्लीनिंग का कोई इशू नहीं था, बट समटाइम्स हमें बैक पेन होता था एंड टाइम हमारा बहुत ज़्यादा था, तो इसलिए हम लोग डेली बेसिस पे क्लीन नहीं कर पाते थे अपना घर। तो मैंने सोचा, एक्चुअली मैंने नहीं, मेरे हस्बैंड ने सोचा क्यों ना रोबो लिया जाए। सो रोबो ने हमारी लाइफ बहुत इजी कर दी, हमारा बिल्कुल भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है उसमें। हमने टाइम सेट कर दिया है, वो ऑटोमेटिकली सुबह आठ बजे खुद से स्टार्ट होता है एंड हमारा घर पूरा क्लीन कर देता है। हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, हमारा कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है और घर हमारा पहले से ज़्यादा क्लीन होता है, डेली क्लीन होता है। पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि यहाँ मेड का कॉस्ट क्या होता है। अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे 15 टू 20 यूरो आपका कॉस्ट आएगा पर मंथ अगर आप हायर करते हो डेली का। तो अगर इंडियन करेंसी में आप देखो तो सत्रह अठारह सौ के आसपास एक घंटे का कॉस्ट आएगा मिनिमम। साथ में आपको टिकट का भी कॉस्ट देना होता है, ए बी जोन में है तो फाइव टू सिक्स यूरो उसका भी कॉस्ट आएगा एक घंटे का, fifteen to twenty euro plus five to six euro. So काफ़ी एक्सपेंसिव है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मिलते नहीं है, अफोर्डेबल नहीं होते डेली बेसिस पे। मंथली तो कोई भी नहीं रखता है, एटलीस्ट मैं जिन लोगों को जानती हूँ उसमें से कोई भी डेली बेसिस पे मंथली नहीं रखते कि थर्टी डेज डेली आ रहे हैं कोई भी उनके घर में हेल्प के लिए। मंथ में दो बार या मैक्सिमम फोर टाइम्स लोग हायर करते हैं। सो रोबो काम आसान कर देता है, आपका टाइम भी सेव होता है, इजीली क्लीन हो जाता है घर। सो, ये है हमारा रोबो, हमने इसका नाम सोफी रखा हुआ है। सो, सोफी हमारे घर का सारा काम करती है, घर को अच्छे से क्लीन करती है। सबसे ज़्यादा टेंशन मुझे होती थी क्योंकि अभी मेरा पोस्टपार्टम चल रहा है, मेरे हेयर लॉस बहुत हो रहे हैं, हेयर फॉल होते हैं। सो, ये घर को पूरा क्लीन करती है एंड कालीन वगैरह पे जितने भी हेयर्स हैं वो सारे वो निकाल देती है, तो मुझे कोई इशू नहीं होता, घर बहुत क्लीन रहता है, कहीं पे भी मुझे बाल नहीं दिखते हैं। पहले हमेशा हर जगह बाल ही बाल दिखते थे। सो आई कैन से कि बेस्ट परचेज ऑफ 2021 सो फार, अभी तक का ये मेरा सबसे अच्छा परचेज है। सो, हमारा काम भी इजी हो गया है, इसके साथ रिमोट भी आता है।
ये रहा रिमोट। रिमोट से आप आगे पीछे लेफ़्ट राइट कर सकते हो। एंड अगर ये डिस्चार्ज हो गया तो इसको आप इसके स्टेशन के पास, चार्जिंग पॉइंट के पास भेज सकते हो। मैंने ये अमेज़ोन से परचेज किया था, उस टाइम पे डिस्काउंट था तो हमारा 180 के आसपास आया था। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आपके लिए भी इजी रहेगा। एंड ये हमारा जो गुफी का है और इसके रिव्यूज़ काफ़ी अच्छे थे। अब तक पर्सनली मेरा experience काफ़ी अच्छा रहा है। घर पूरा क्लीन रहता है, सारे कालीन क्लीन रखता है, बाथरूम का कालीन, हॉल का, लिविंग रूम का कालीन, बेडरूम का, वर्क स्पेस के पास जो भी कालीन है, किचन में जितने भी कालीन है, सबको क्लीन रखता है। कहीं कोई हेयर्स नहीं, कोई डस्ट नहीं। एंड मैं बहुत खुश हूँ। अगर आप ढूंढ रहे हैं कि रोबो लेना चाहिए तो प्लीज़ ये रोबो को आप कंसीडर कर सकते हैं। एंड सेकेंड थिंग कि रोबो अगर आपको बैक पेन का इशू हो रहा है वैक्यूम से क्लीन करने में, या फिर आपका टाइम जा रहा है, जो भी इश्यूज़ हैं, तो आप रोबो को कंसीडर कर सकते हैं। आपका घर भी क्लीन रहेगा, आपका टाइम भी सेव होगा। एंड पर्सनली मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, हम दोनों का, मेरे, मेरा और मेरे हस्बैंड का टाइम भी सेव हो रहा है और हाइजीन भी रहता है। अभी मेरे घर में बेबी है, सो हमें इतना टाइम नहीं मिल पाता है, हम लोग सोए रहते हैं और सोफी उठती है एंड क्लीन, हमारा घर पूरा क्लीन रहता है। थर्टी मिनट्स डेली मैं इसको स्टार्ट करती हूँ। डिपेंड करता है कि आपका अपार्टमेंट कितना मीटर स्क्वायर का है, उस पर हो सकता है आपका ज़्यादा टाइम भी लगे, कम टाइम भी लगे। सो, हमारा तो घर पूरा क्लीन रहता है। आपने देखा इस तरीके से हमारा घर क्लीन रहता है, रोबो बहुत अच्छा काम करता है, आपका कोई टाइम नहीं जाता है। एंड इंडिया में भी अब आने लगा है, तो वहाँ पे भी आप सर्च कर सकते हैं, कंसीडर कर सकते हैं। किसी का आना जाना घर में नहीं रहेगा, मेड का या किसी का, और इजीली ये आपका घर क्लीन करेगा। वैसे वहाँ पे मेड या कुक वगैरह अफोर्डेबल हैं, हर किसी के घर में होते हैं, सो कोई प्रॉब्लम नहीं है। वहाँ हमारी भी आदत थी, यहाँ पे अब हमें इसलिए बहुत स्ट्रगल हो रहा था घर के सारे काम में इनिशियली, बट धीरे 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 हमें ये लगने लगा कि खुद से काम करना ज़्यादा इजी है आ, आ, किसी पर्सन का हेल्प लेने से, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग आपको रहना पड़ता है घर में कोई आया तो। बट अब हमारी लाइफ बहुत इजी हो गई है, हमें आदत ही हो गई है।
एंड मज़े की बात यह है कि रोबो के साथ इसका बैटरी डिस्चार्ज होने वाला है तो ये खुद ब खुद अपने स्टेशन के पास चला जाता है। इसमें कुछ भी फंस जाता है, कभी फ्लोर पे कुछ गिरा हुआ है, आपका वायर है या कुछ भी है, तो वो बीप बीप साउंड करता है और वहीं रुक जाता है। ऐसा नहीं है कि उसमें कुछ फंस गया है और वो ख़राब हो जाएगा। आ, कोई इशू नहीं है, कहीं पे भी कोई इशू नहीं। हमारा जनरली होता है बेड के नीचे कई बार फंस जाता है, बट कोई इशू नहीं आता उससे। वो बीप बीप साउंड करता है, हमें पता होता है कि फंस गया, अब हम उसको नीड, हेल्प की नीड है, तो फिर हम लोग जाते हैं और उसको ऑफ करके उसके उसमें से देखते हैं क्या फंसा हुआ है, उसको निकाल के फिर वो सही से काम करता है। सो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी एज सच। अगर आप ऐसा कुछ सोच रहे हैं, जैसे कि पहले मेरा फियर था कालीन को पता नहीं क्लीन करेगा या नहीं करेगा, सो, क्यों मैं इतना मनी इन्वेस्ट करूं जब कालीन को क्लीन ही नहीं करेगा, बट ऐसा नहीं है। ये हर चीज़ क्लीन करता है, फ्लोर तो क्लीन करता है, कालीन भी क्लीन करेगा एंड किसी चीज़ में फंसता नहीं है। अगर ये डिस्चार्ज होने वाला है तो खुद ब खुद अपने स्टेशन के पास चला जाएगा। आपको चार्जिंग में भी बार बार लगाने की ज़रूरत नहीं है, मतलब आपका ज़ीरो इन्वॉल्वमेंट होता है अगर आपके फ्लोर पे कुछ भी नहीं है तो। अगर फ्लोर पे कुछ है तब भी कोई इशू नहीं है, अगर उसमें कुछ फंस जाता है तो वो बीप बीप साउंड करेगा। सो, ये तो रहा आज का वीडियो। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। Bye bye bye.